नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.EDUCATION. दोस्तों, body building, muscle building, fitness industry में आप CAFFEINE और CREATINE, इन दोनों का इस्तेमाल बहुत कॉमनली करते हैं और आपने इन दोनों के ऊपर डेडिकेटेड वीडियोस हमारे चैनल पर देखे हैं। पर आज कुछ सवाल आए इसके मिक्सिंग के बारे में कि कई सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं, प्री वर्कआउट्स हैं, कई सारे ऐसे मार्केट में प्रोडक्ट हैं जिसमें CREATINE और CAFFEINE मिक्स होके आता है। तो क्या CREATINE और CAFFEINE को एक साथ लेने से कोई इंटरेक्शन होता है, कोई साइड इफेक्ट होता है, क्या किसी एक चीज का इफेक्ट कम हो जाता है? कई सारे लोग ऐसा मानते हैं, कई सारे लोग ऐसा नहीं मानते। तो इसके पीछे की सच्चाई क्या है? क्या CREATINE और CAFFEINE के बीच में कोई इंटरेक्शन है? क्या उन्हें अलग लेना चाहिए, क्या एक साथ लेना चाहिए, कैसे लेना चाहिए? CAFFEINE और CREATINE, इसके बारे में, CAFFEINE के बारे में हमने डेडिकेटेड वीडियो आपको अलग से दी हुई है। ये दोनों के दोनों आपके एक अर्गोजेनिक एड है, यानी कि आपका परफॉर्मेंस और आपकी कैपेसिटी दोनों के दोनों ये बढ़ाने की के क्षमता रखते हैं। CREATINE और CAFFEINE, CAFFEINE आपका एक बहुत बढ़िया स्टिमुलेंट है जो आपके COFFEE चाय में पाया जाता है, एनर्जी ड्रिंक्स में पाया जाता है, प्री वर्कआउट्स में पाया जाता है, सोडा में भी कई बार पाया जाता है। और ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे आपके एक्ट करके आपकी अलर्टनेस बढ़ा देता है, आपकी परफॉर्मेंस बढ़ा देता है, आप कॉन्सेंट्रेट ज्यादा कर पाते हैं, ज्यादा अच्छा वर्कआउट, ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस कर पाते हैं। और CREATINE एक बेसिकली <clears throat> एक अमाइनो एसिड डेरिवेटिव है जो कि आपके मसल में जाके स्टोर होता है और मसल स्टोरेज ऑफ CREATINE ये ज्यादा हो जाता है, ज्यादा अच्छी तरह से होता है अगर CREATINE को कार्बोहाइड्रेट के साथ लिया जाए। ये मैंने CREATINE के डेडिकेटेड वीडियो में समझाया। और ज्यादा CREATINE अगर आपके मसल का जो स्टोरेज है, जो एवरेज स्टोरेज 140 या 145 मिलीग्राम का होता है, अगर वो अच्छे से आप उसे स्टोर करते हैं, लोड करते हैं, नहीं भी लोड करते तो थोड़े दिनों, दो, एक दो तीन हफ्ते के बाद में वो स्टोरेज 165 तक जा सकता है, 170 तक जा सकता है। तो ज्यादा CREATINE होने से आपका एटीपी जनरेशन ज्यादा होगा, आप ज्यादा सेट्स लगा पाओगे, ज्यादा रेप्स लगा पाओगे, ज्यादा देर वर्कआउट कर पाओगे, ज्यादा एनर्जी होगी, ज्यादा उठा पाओगे, आपका परफॉर्मेंस बढ़ जाता है। तो ये दोनों मेन आपके जो दोनों के इस्तेमाल हैं। और अगर आप ये दोनों को इस एक साथ यूज करते हैं तो आपको समझना पड़ेगा कि मॉडरेट डोसेज पे, माइल्ड या मॉडरेट डोसेज पे इनका इनिशियल, पुराने जमाने के कुछ रिसर्चेज हैं जिनमें उन्होंने बताया था कि CAFFEINE की वजह से CREATINE का इफेक्ट खत्म हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। नए रिसर्चेज बहुत हो चुके हैं जो इसको डिस्प्रूव कर चुके हैं, उनका कोई इंपैक्ट नहीं है, ना ही आपके परफॉर्मेंस में, ना ही किसी और एस्पेक्ट्स में। लेकिन सिर्फ एक साइड इफेक्ट हो सकता है। मतलब यह है कि <clears throat> अगर आपने प्री वर्कआउट के जैसे CAFFEINE और CREATINE लिया, CAFFEINE तो आपको इमीडिएट इफेक्ट देगा, बिकॉज वो डायरेक्ट ब्रेन पे इफेक्ट करके स्टिमुलेंट होता है। creatine आपका इमीडिएट इफेक्ट नहीं देता है। creatine जाके स्टोर होएगा आपके मसल्स में, तब वो मसल्स में काम करेगा। सो इमीडिएट इफेक्ट नहीं आता है उसका। सो टेक्निकली उस समय लेने का उसका कोई लॉजिक नहीं है, लेकिन ठीक है, अगर आप लेते भी हैं तो भी creatine का काम है कि वो मसल्स में जाके स्टोर होता है और मसल्स में वाटर भी वो रिटेन करवाता है। मसल्स थोड़ी फूली फूली सी और साइज बढ़ जाता है मसल का, फूली फूली फुल फुल महसूस होती है। तो creatine थोड़ा सा पानी आपके सर्कुलेटरी सिस्टम से मसल में ले जाएगा और CAFFEINE जो एक स्टिमुलेंट है, एक डायूरेटिक भी है, वो पेशाब ज्यादा करवाता है। तो अगर आप CAFFEINE और creatine साथ में लेते हैं तो एक तरफ पानी आपके मसल में भी जाएगा, एक तरफ पानी आपके यूरिन से ज्यादा निकलेगा। तो अगर आपने उसके साथ में सही मात्रा में पानी नहीं पिया, अगर आपने उसके साथ सही मात्रा में अपने आप को हाइड्रेट नहीं रखा, लेवल ऑफ हाइड्रेशन मेंटेन नहीं रखा, pre workout, pre hydrate, during during workout and post workout, तो क्या होगा, आपको कमजोरी महसूस होगी, आप डिहाइड्रेट हो जाओगे। डिहाइड्रेशन के वजह से आपका परफॉर्मेंस कम हो जाएगा। इसीलिए कुछ लोगों को लगता है कि साथ में लेने से परफॉर्मेंस कम होता है, वरना इनका कोई लेना देना नहीं, वरना इनके एक्शन का कोई लेना देना नहीं है, केवल केवल they both can contribute to dehydration. तो ऐसे में कुछ लोगों का डिहाइड्रेशन में बॉडी टेम्परेचर रेगुलेशन खराब हो सकता है, ब्लड प्रेशर ड्रॉप हो सकता है, उनकी एथलेटिक परफॉर्मेंस अल्टीमेटली उनकी वजह से कम हो सकती है। तो अगर आप creatine और CAFFEINE साथ में लेना चाहते हैं, make sure that you are well hydrated. वैसे भी creatine लेने वालों को बोला जाता है पानी अच्छा पीना है, CAFFEINE लेने वालों को बोला जाता है पानी अच्छा पीना है। बॉडी बिल्डिंग FITNESS इंडस्ट्री में या यदि हेल्दी हेल्दी रहने के लिए भी आपको पानी अच्छा पीना है। सो अपने आप को हाइड्रेट रखिए। हाइड्रेशन में पानी कितना लेना है उस पर भी डिटेल वीडियो है, CAFFEINE पे भी डिटेल वीडियो है, creatine पे भी डिटेल वीडियो है, हर टॉपिक पे अच्छे से डिटेल वीडियो बनाया जा रहा है। तो इस चैनल को हमेशा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहिए। ऐसे कोई भी सवाल है आपके तो आप कमेंट सेक्शन पे लिख सकते हैं और साथ में इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करें। इंस्टाग्राम पे मैं सारे ही सवालों के जवाब देने की कोशिश करता हूं। Thank you so much, stay connected, stay healthy.